अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं अब्दुल कुद्दूस बेग, आपका physics टीचर। स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है Centripetal force, जिसमें ना सिर्फ हम Centripetal force को डिफाइन करेंगे बल्कि हम Centripetal force के फॉर्मूला को डिराइव भी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, लेक्चर को स्टार्ट करने के लिए चलते हैं लाइट बोर्ड की तरफ। जी स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है Centripetal force। तो स्टूडेंट्स, हम आज का टॉपिक स्टार्ट करेंगे Centripetal force की डेफिनेशन से। डियर स्टूडेंट्स, Centripetal force को डिफाइन करने से पहले हम फोर्स की डेफिनेशन को डिस्कस करते हैं। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मालूम है फोर्स की डेफिनेशन क्या है? अ फोर्स मूव्स और tends to move an object means that force या तो रुके हुए ऑब्जेक्ट को मूव करवाती है या करवाने की कोशिश करती है, या चलते हुए ऑब्जेक्ट को रोकती है या रोकने की कोशिश करती है। और फोर्स का एक और काम भी है कि फोर्स किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट की मोशन की डायरेक्शन भी चेंज करती है। तो स्टूडेंट्स, Centripetal force भी क्या करती है? Centripetal force एक ऐसी फोर्स है जो किसी भी पॉइंट पर ऑब्जेक्ट की मोशन की डायरेक्शन को चेंज करती है। तो स्टूडेंट्स, फॉर एग्जांपल मेरे पास एक स्ट्रिंग है, उसके एक एंड पर मैंने एक मैस को अटैच किया और उसको हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल सर्कल में मैं मूव करवाता हूँ। तो स्टूडेंट्स, आप देखेंगे कि जैसे ही वो स्टोन उस सर्कल में मूव करेगा तो सर्कल मूव करने से उस ऑब्जेक्ट की जो डायरेक्शन ऑफ मोशन है वो हर पॉइंट पर चेंज होगी। तो स्टूडेंट्स, किसी भी ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में मूव करवाने के लिए एक ऐसी फोर्स की ज़रूरत होती है जो उस मोशन की डायरेक्शन को हर पॉइंट पर चेंज करे। तो स्टूडेंट्स, ऐसी फोर्स को हम क्या कहते हैं? Centripetal force कहते हैं। ग्रेड 9 में आपने Centripetal force की डेफिनेशन पढ़ी थी, which states that the force which is required to move an object into a circular path. लेकिन स्टूडेंट्स, यहां पर हम Centripetal force की डेफिनेशन करेंगे, the force which bends the normally straight path into the circular path is called centripetal force. कि ऐसी फोर्स जो एक स्ट्रेट पाथ को एक सर्कुलर पाथ में बेंड कर दे, उस फोर्स को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? Centripetal force. तो स्टूडेंट्स फॉर एग्जांपल हम इसी सर्कल को दोबारा से कंसीडर करते हैं। For example the initial point of the object is point A and this is the centre of the circular path, जिसको हम ओ से रिप्रेजेंट करेंगे। तो students for example point A से ये ऑब्जेक्ट जिसका मास m है वो स्ट्रेट पाथ में मूव कर रहा है, लेकिन स्टूडेंट्स जैसे ही इस मोशन के ऊपर एक एक्सटर्नल परपेंडिकुलर फोर्स एक्ट करेगी तो ये ऑब्जेक्ट स्ट्रेट जाने की बजाय इसका पाथ थोड़ा सा क्या हो जाएगा, बेंड हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स अगेन ये ऑब्जेक्ट सीधा जाने की बजाय इसकी थोड़ी सी डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंज हो जाएगी due to the force acting perpendicularly on it. Now students अगर हम इस पॉइंट को पॉइंट बी से रिप्रेजेंट करें, अगेन पॉइंट बी पर ऑब्जेक्ट के ऊपर एक परपेंडिकुलर फोर्स एक्ट करती है और ऑब्जेक्ट स्ट्रेट इस डायरेक्शन में जाने की बजाय उसका पाथ थोड़ा सा क्या हो जाएगा, बेंड हो जाएगा, तो डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। अगर हम इस पॉइंट को सी से रिप्रेजेंट करें तो स्टूडेंट अगेन अगर इस पॉइंट पर ऑब्जेक्ट के ऊपर परपेंडिकुलर फोर्स एक्ट करती है तो ऑब्जेक्ट सीधा जाने की बजाय उसका पाथ फिर क्या हो जाएगा, बेंड हो जाएगा, और इस पॉइंट को हम पॉइंट डी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट सिमिलरली अगर बाकी पॉइंट्स के ऊपर भी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक परपेंडिकुलर फोर्स एक्ट करे तो हर पॉइंट पर ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन ऑफ मोशन क्या होगी, चेंज। तो ऑब्जेक्ट अल्टीमेटली एक सर्कुलर पाथ में मूव करना स्टार्ट कर देगा। तो स्टूडेंट्स यहां से आपने एक बात याद रखनी है कि जब भी ऑब्जेक्ट एक सर्कुलर पाथ में मूव करता है तो उसकी हर पॉइंट पर डायरेक्शन चेंज हो जाती है। लेकिन स्टूडेंट्स अगर मैं ये कहूं कि object is moving with constant speed, तो स्टूडेंट्स क्या ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी में चेंज आएगा या नहीं आएगा? तो स्टूडेंट्स जैसा कि आपको मालूम है कि velocity is a vector quantity, velocity के अंदर मैग्नीट्यूड भी होगा और उसकी डायरेक्शन भी होगी। तो स्टूडेंट्स वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड है हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं with the help of speed. Velocity का मैग्नीट्यूड किसको रिप्रेजेंट करता है? ऑब्जेक्ट की स्पीड को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर इस सर्कुलर पाथ में ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है with constant speed, it means that कि वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा है। लेकिन सर्कल में मूव करने की वजह से उसकी हर पॉइंट पर डायरेक्शन की वैल्यू क्या हो रही है? चेंज, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी में चेंज आ रहा है। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक हमने Centripetal force की डेफिनेशन को डिस्कस किया और देखा किस तरह से Centripetal force ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंज करती है ताकि अल्टीमेटली ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ में मूव कर सके। नाउ स्टूडेंट्स हमारी नेक्स्ट हेडिंग होगी सिंबल की कि Centripetal force को हम किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। तो स्टूडेंट्स फोर्स का सिंबल हम यूज करते हैं एफ, लेकिन Centripetal force के लिए हम एक सबस्क्रिप्ट यूज करेंगे सी। तो Centripetal force का सिंबल है students F C. Now students अगर हम Centripetal force के फॉर्मूला की बात करें तो स्टूडेंट्स Centripetal force की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए जो फॉर्मूला इस्तेमाल किया जाता है it is equal to F C which is the centripetal force is equal to M V square over R. M is the mass of the object, V is its speed and R is the radius of the circular path. Now students formula के बाद अगर हम यूनिट की बात करें या डायमेंशन की बात करें तो स्टूडेंट्स जैसा कि आपको मालूम है फोर्स का एसआई यूनिट है newton which is represented by the capital letter N। लेकिन स्टूडेंट्स अगर हम in terms of base units बात करें तो हम लिखेंगे it is equal to kilogram metre per second square. लेकिन स्टूडेंट्स अगर हम डायमेंशंस की बात करें तो फोर्स की डायमेंशंस होती है M L T minus two. Now students अब हम Centripetal force की नेचर की बात करते हैं कि क्या ये एक वेक्टर क्वांटिटी है या स्केलर क्वांटिटी। तो स्टूडेंट्स जैसा कि आपको मालूम है force is a vector quantity तो स्टूडेंट्स अगर Centripetal force एक वेक्टर क्वांटिटी है तो इसकी कुछ ना कुछ डायरेक्शन भी होगी। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा, it is always directed towards center of the circular path. कि Centripetal force की डायरेक्शन हमेशा सर्कल के सेंटर की तरफ होती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक हमने Centripetal force की डेफिनेशन को डिस्कस किया, उसके सिंबल को देखा, फॉर्मूला, यूनिट या फिर डायमेंशंस को डिस्कस किया और लास्ट पे हमने नेचर को देखा कि Centripetal force एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसकी डायरेक्शन हमेशा सर्कल के सेंटर की तरफ होगी। नाउ स्टूडेंट्स अब हम Centripetal force के इस फॉर्मूला को डिराइव करेंगे which is equal to M V square over R. तो स्टूडेंट्स हमारी नेक्स्ट हेडिंग होगी एक्सप्लेनेशन की या फिर डेरिवेशन की, जिसमें हम Centripetal force के इस फॉर्मूला को डिराइव करेंगे। तो students let consider an object of mass m which is moving in this circular path of radius r. For example students, circle का सेंटर है O. Initially object point A पर मौजूद है, तो स्टूडेंट सर्कल के सेंटर से पॉइंट ए तक का डिस्टेंस किसके इक्वल होगा? It is equal to the radius r. तो स्टूडेंट्स अगर ऑब्जेक्ट पॉइंट ए से मूव करके पॉइंट बी तक पहुंच जाता है तो स्टूडेंट्स इस पॉइंट को हम पॉइंट बी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और अगेन सेंटर से पॉइंट बी तक का डिस्टेंस भी किसके इक्वल होगा? रेडियस आर के इक्वल होगा। नाउ स्टूडेंट्स फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास एक स्टोन है और एक स्ट्रिंग है, स्टोन को स्ट्रिंग के साथ बांधकर जिस तरह हमने यहाँ पर एग्जांपल में डिस्कस किया था, उसको मैं वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल सर्कल में मूव करवाता हूँ। अगर किसी भी पॉइंट पर वो डोरी टूट जाती है तो वो पत्थर स्टोन किस डायरेक्शन में मूव करेगा? तो स्टूडेंट्स वो स्टोन मूव करेगा in the direction of tangent. तो टेंजेंट क्या होता है स्टूडेंट्स? टेंजेंट एक ऐसी लाइन होती है जो किसी भी कर्व को एक पॉइंट पर टच करती है। तो स्टूडेंट्स पॉइंट ए पर ऑब्जेक्ट की जो लीनियर वेलोसिटी है it is represented by the tangential velocity. तो स्टूडेंट्स पॉइंट ए पर ऑब्जेक्ट की लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी? Along the tangent, which is represented by v1.
सिमिलरली स्टूडेंट्स, अगर मैं पॉइंट बी की बात करूं तो पॉइंट बी पर ऑब्जेक्ट की लीनियर वेलोसिटी होगी v2 and it is also in the direction of tangent at this point. Now students, हम सेंट्रल एंगल को एंगल थीटा से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, एक्सप्लेनेशन में हम सबसे पहले इस डायग्राम को एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह से हमने एक ऑब्जेक्ट को कंसीडर किया जिसका मास m है and that object is moving in a circular path of radius r। Point A पर ऑब्जेक्ट की लीनियर वेलोसिटी को हमने रिप्रेजेंट किया है v1 और उसकी डायरेक्शन है along the tangent. Point B पर ऑब्जेक्ट की लीनियर वेलोसिटी को हमने रिप्रेजेंट किया v2 के साथ and it is also in the direction of tangent. तो स्टूडेंट्स, यहां पे हम अज्यूम करेंगे the object is moving with constant speed. तो स्पीड तो कांस्टेंट है लेकिन डायरेक्शन चेंज होने की वजह से ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी में चेंज आएगा। तो due to the change in velocity हम लिख सकते हैं कि ऑब्जेक्ट के अंदर एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा which is equal to the rate of change of velocity. और स्टूडेंट्स, इस इक्वेशन को हम इक्वेशन नंबर 1 से रिप्रेजेंट करेंगे। And students, this acceleration is the centripetal acceleration. Now students, अब हम क्या करेंगे, अब हम एक नेक्स्ट एक फॉर्मूला यूज करेंगे। Now as we know that distance is equal to v multiply by delta t. Distance किसके इक्वल होगा? The product of speed multiply by time. तो स्टूडेंट्स, ऑब्जेक्ट पॉइंट ए से पॉइंट बी तक मूव कर रहा है, उसको कुछ ना कुछ टाइम रिक्वायर्ड होगा जो कि किसके इक्वल है, डेल्टा टी के इक्वल। लेकिन स्टूडेंट्स, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ऑब्जेक्ट ने कितना डिस्टेंस कवर किया है, it is equal to the distance S. तो स्टूडेंट्स, यहां पर डिस्टेंस किसके इक्वल है, speed multiply by delta T time. तो यहां से हम स्टूडेंट्स डेल्टा टी की वैल्यू को कैलकुलेट करने के बाद डेल्टा टी की वैल्यू को इक्वेशन नंबर 1 में पुट करेंगे। तो स्टूडेंट्स, डेल्टा टी किसके इक्वल है, distance divided by speed. Now हम क्या लिखेंगे, put this value in equation 1।
तो स्टूडेंट्स इक्वेशन 1 किसके इक्वल है? AC is equal to delta V, but delta T की जगह हम उसकी वैल्यू पुट करेंगे which is equal to distance divided by speed. Now students, जैसा कि आपको मालूम है डिवाइड में थर्ड वैल्यू फर्स्ट वैल्यू से मल्टीप्लाई होगी, तो हम लिखेंगे students V multiply by delta V over S. Now students, इस इक्वेशन को हम इक्वेशन नंबर 2 से रिप्रेजेंट करेंगे। Now students हम लिखेंगे let consider a triangle OAB। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, there is a triangle which is represented by OAB। तो स्टूडेंट्स आप इस ट्रायंगल को एनालाइज करें तो आप देखेंगे कि इस ट्रायंगल की टू साइड्स इक्वल हैं। First one is OA which is equal to the radius of the circle and second one is OB which is also equal to the radius of the circle. तो स्टूडेंट्स हम लिख सकते हैं in this triangle OAB the side OA and side OB both are equal to the radius of the circle which is represented by R. तो स्टूडेंट्स ऐसी ट्रायंगल जिसकी कोई सी टू साइड्स इक्वल हो उस ट्रायंगल को हम क्या कहते हैं? Isosceles triangle. It means that triangle OAB is an isosceles triangle. Now students अब हम इसी के सिमिलर एक और ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे, तो उसके लिए हम लिखेंगे let draw an other triangle which is triangle PQR। लेकिन स्टूडेंट्स ये ट्रायंगल हम इस तरह से ड्रॉ करेंगे, फॉर एग्जांपल हमारा फर्स्ट टेंजेंट है V1, उसको हम मिलाएंगे सेकंड टेंजेंट V2 के साथ। तो स्टूडेंट्स अगर हम इन दोनों टेंजेंट्स को रीड्रॉ करें इन द सेम डायरेक्शन, तो हम स्टूडेंट्स किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे? This is the direction of V1 students, and students this is the direction of V2. तो स्टूडेंट्स अगर हम head to tail rule use करें तो स्टूडेंट्स अगर मैं V1 को V2 के साथ कंसाइड करूं और इसको मैं किससे रिप्रेजेंट करूंगा, डेल्टा V के साथ। This is the resultant. इसको मैं किसके साथ रिप्रेजेंट करूंगा स्टूडेंट्स, डेल्टा V के साथ। अगर हम इस ट्राइंगल को लेबल करें तो स्टूडेंट्स हम रिप्रेजेंट करेंगे P Q R। Now students इस ट्राइंगल को हमने किस तरह से बनाया है आप बताएंगे, आप एक्सप्लेन करेंगे। This triangle is such that the side PQ is parallel and equal to V1 and students the side PR is equal and parallel to V2. Now students, जैसा कि यहाँ पर हम पॉइंट ए और पॉइंट बी पर ऑब्जेक्ट की अगर स्पीड को कंसीडर करें तो हमने स्टार्ट में इमेजिन किया था the object is moving with constant speed. तो इसका मतलब ये है कि v1 का मैग्नीट्यूड v2 के मैग्नीट्यूड के इक्वल होगा। नाउ स्टूडेंट्स हम लिखेंगे the magnitude of vector v1 is equal to the magnitude of vector v2 और इन दोनों के मैग्नीट्यूड्स को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, v के साथ। And v is the speed of the object, जिस स्पीड से ऑब्जेक्ट इस सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है। नाउ स्टूडेंट्स अगर हम ट्रायंगल PQR की बात करें तो स्टूडेंट्स आप एनालाइज करें तो आप देखेंगे द साइड PQ किसके इक्वल है, V1 के इक्वल, और V1 का मैग्नीट्यूड किसके इक्वल है, V के इक्वल। तो अल्टीमेटली हम कह सकते हैं V1 vector का मैग्नीट्यूड किसके इक्वल है, V के इक्वल। नाउ स्टूडेंट्स अगर हम साइड PR की बात करें, जस्ट मैग्नीट्यूड को कंसीडर करें तो स्टूडेंट्स V2 vector का मैग्नीट्यूड भी किसके इक्वल है, V के इक्वल। तो हम लिखेंगे students it is also equal to V। V1 का मैग्नीट्यूड और V2 का मैग्नीट्यूड दोनों किसके इक्वल हैं, V के इक्वल। तो स्टूडेंट्स क्या ये ट्राइंगल भी एक आइसोसेलेस ट्राइंगल नहीं बन जाएगी, क्योंकि इस ट्राइंगल की भी टू साइड्स इक्वल हैं। तो स्टूडेंट्स हम लिखेंगे thus triangle PQR is also an isosceles triangle.
तो स्टूडेंट्स नतीजा ये निकला ट्रायंगल ओ ए बी भी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है और ट्रायंगल पी क्यू आर भी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। नाउ स्टूडेंट्स अब हम इन दोनों ट्रायंगल्स को फर्दर डिस्कस करेंगे, triangle O A B and students triangle P Q R. Students यहां पर हम एक और चीज डिस्कस करेंगे। फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स, अगर इस टेंजेंट को मैं टेंजेंट वी टू के साथ कंसाइड करता हूं तो स्टूडेंट्स यहां पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमिना हम डिस्कस करने लगे हैं। स्टूडेंट्स अगर ऑब्जेक्ट पॉइंट ए से सर्कल के सरकमफेरेंस के ऊपर मूव करता हुआ पॉइंट बी तक ऑब्जेक्ट पहुंचता है तो स्टूडेंट्स ए से बी तक जाने में ऑब्जेक्ट ने जितना एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कवर किया होगा in terms of angle theta, तो स्टूडेंट्स वही एंगल कहां पर बनेगा जब हम इन दोनों टेंजेंट्स को कंसाइड करेंगे। फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स, अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाते हुए ऑब्जेक्ट ने 30 डिग्री एंगल कवर किया है तो स्टूडेंट्स जब हम इन दोनों टेंजेंट्स को मिलाएंगे, दोनों टेंजेंट्स को मिलाने से स्टूडेंट्स इन दोनों के दरमियान भी एंगल की वैल्यू कितनी होगी, it is equal to 30 degree. Just for example, तो स्टूडेंट्स अगर ए से बी जाते हुए ऑब्जेक्ट ने 60 डिग्री का एंगल कवर किया होगा तो स्टूडेंट्स अगर हम इन दोनों टेंजेंट्स को मिलाएंगे तो उस वक्त भी दोनों टेंजेंट्स के दरमियान एंगल कितना होगा, 60 डिग्री। लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पर हम कोई वैल्यू इमेजिन नहीं कर रहे, हम जस्ट कंसीडर कर रहे हैं कि ए और बी के दरमियान जो एंगल है it is represented by theta. तो स्टूडेंट्स अगर मैं ट्रायंगल पी क्यू आर की बात करूं जिसको हमने बनाया है with the help of these two tangents, और स्टूडेंट्स क्यू आर को हमने रिप्रेजेंट किया है डेल्टा वी के साथ, तो स्टूडेंट्स सिमिलरली अगर यही कंसेप्ट हम इस ट्रायंगल पी क्यू आर पर अप्लाई करें तो स्टूडेंट्स अगर ए से बी तक का एंगल थीटा से रिप्रेजेंट किया गया है तो स्टूडेंट्स जब हम वी वन वी टू को मिलाएंगे तो इन दोनों इक्वल साइड्स के दरमियान जो एंगल होगा हम उसको भी किससे रिप्रेजेंट करेंगे, थीटा से रिप्रेजेंट करेंगे। तो स्टूडेंट्स ये पॉइंट आपने याद रखना है कि किसी भी आइसोसेलेस ट्रायंगल की जो दो इक्वल साइड्स हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर दो इक्वल साइड्स कौन सी थी, ओ ए एंड ओ बी, तो स्टूडेंट्स उनका सेंट्रल एंगल क्या है, थीटा। सिमिलरली स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिएगा इस आइसोसेलेस ट्रायंगल की इक्वल साइड्स कौन सी हैं, first one is P Q and the second one is P R, और उनका सेंट्रल एंगल भी क्या है, थीटा। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा अगर किसी भी दो आइसोसेलेस ट्रायंगल्स की इक्वल साइड्स के दरमियान वाला एंगल भी इक्वल हो तो हम कहेंगे These two triangles are similar. Student similar का मतलब क्या होता है? इक्वल ट्राइंगल्स नहीं है, ये सिमिलर ट्राइंगल्स हैं। एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। For example students, this is a triangle जिसकी साइड्स हैं 3, 2 एंड 4। Let consider an other triangle जिसकी साइड्स हैं 6, 4 एंड 8। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि सेकंड ट्राइंगल की जो साइड्स हैं वो डबल हैं as compare to the first triangle. तो स्टूडेंट्स ये दोनों ट्राइंगल्स अगर सिमिलर हैं तो सिमिलर ट्राइंगल्स की किसी भी दो साइड्स की रेशियो किसके इक्वल होगी? इक्वल। तो स्टूडेंट्स अगर ये दोनों ट्राइंगल्स सिमिलर हों तो सिमिलर होने की वजह से इन दोनों ट्राइंगल्स की किसी भी दो साइड्स की रेशियो हमेशा इक्वल होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम रेशियो कैलकुलेट करें फर्स्ट ट्राइंगल की इस साइड की इस साइड के साथ, तो स्टूडेंट्स आंसर क्या आएगा? Three by two. और स्टूडेंट्स अगर हम सेकंड ट्राइंगल की भी इन्हीं दोनों साइड्स की रेशियो कैलकुलेट करें तो हम लिखेंगे सिक्स डिवाइडेड बाय फोर। तो आफ्टर कटिंग स्टूडेंट्स आपका आंसर क्या आएगा? Two three the six and two to the four. तो स्टूडेंट्स आपने देखा कि अगर दो ट्राइंगल्स सिमिलर हों तो उनकी किसी भी दो साइड्स की रेशियो हमेशा इक्वल होती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने प्रूव किया है कि triangle O A B and triangle P Q R are also similar. और ये सिमिलर क्यों है स्टूडेंट्स? क्योंकि students according to side angle side postulate कि इस ट्राइंगल की दो साइड्स इक्वल हैं, इस ट्राइंगल की भी दो साइड्स इक्वल हैं। ये बात तो कंफर्म है कि ट्राइंगल ओ ए बी भी एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है और ट्राइंगल पी क्यू आर भी एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है। तो स्टूडेंट्स किसी भी दो आइसोसेलेस ट्राइंगल्स की इक्वल साइड्स के दरमियान का एंगल भी अगर इक्वल हो तो वो ट्राइंगल्स कौन सी ट्राइंगल्स होंगी स्टूडेंट्स? Similar triangles. तो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पर प्रूव किया है कि both of these triangles are similar triangles. अब हम क्या करेंगे, जिस तरह हमने इस एग्जाम्पल में इस ट्राइंगल और इस ट्राइंगल की दो साइड्स की रेशो को इक्वल रिप्रेजेंट किया है, हम क्या करेंगे, ट्राइंगल ओ ए बी की भी टू साइड्स की रेशो कैलकुलेट करेंगे, ट्राइंगल पी क्यू आर की भी दो साइड्स की रेशो कैलकुलेट करेंगे और देन उनको इक्वल पुट करेंगे because these are similar triangles.
नाउ स्टूडेंट्स, अब हम सबसे पहले ट्राइंगल ओ ए बी की बात करते हैं। तो स्टूडेंट्स हम लिखेंगे in triangle O A B, triangle O A B की हम दो साइड्स की रेशियो फाइंड करेंगे और वो साइड्स कौन सी होंगी? तो स्टूडेंट्स एक साइड तो हम मस्ट कंसीडर करेंगे, वो कौन सी वाली साइड है which is opposite to angle theta, और वो कौन सी साइड है स्टूडेंट्स? A B. लेकिन स्टूडेंट्स अगर हम इनिशियली ए बी की बात करें तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं it is a curved path, तो हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे कर्व से। डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में हम इन दोनों साइड्स में से कोई भी साइड कंसीडर कर सकते हैं बिकॉज ये दोनों इक्वल टू हैं रेडियस आर के। स्टूडेंट्स हम यहाँ पर एक साइड ले लेते हैं O A. Now students triangle O A B के बाद अब हम लिखेंगे in triangle P Q R. Triangle P Q R में हम कौन सी दो साइड्स की रेशियो फाइंड करेंगे? तो स्टूडेंट्स एक साइड हम यहां पर भी मस्ट कंसीडर करेंगे which is opposite to angle theta and which is represented by Q R divided by students P Q और पी आर में से हम कोई सी भी साइड कंसीडर कर सकते हैं बिकॉज दोनों का मैग्नीट्यूड किसके इक्वल है? वी के इक्वल। तो स्टूडेंट्स हम यहां पर ले लेते हैं पी क्यू। नाउ स्टूडेंट्स हम यहां पर ए बी कर्व को चेंज करेंगे लाइन ए बी में। तो students A B curve line A B में कब चेंज होगी? When point A and point B are very close to each other and when the time t approaches to zero. Means, means that कि स्टूडेंट्स पॉइंट ए और पॉइंट बी जितना क्लोज होंगे तो उनके दरमियान ये जो कर्व्ड डिस्टेंस है वो उतना ही स्ट्रेट डिस्टेंस की तरह रिप्रेजेंट होगा। तो स्टूडेंट्स हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे कि point B is very close to point A, और ऐसा कब होगा? जब डेल्टा टी टाइम टी की वैल्यू ना होने के बराबर हो। तो इसलिए हमने यहाँ पर क्या लिखा है? Delta T approaches to zero. Now students as these two triangles are similar, तो इन दोनों की ये जो साइड्स की रेशियो है ये हम इक्वल पुट करेंगे। तो हम लिखेंगे A B over O A is equal to Q R divided by P Q.
ऐसा हमने क्यों पुट किया है students? Because triangle O A B and triangle P Q R are similar. तो स्टूडेंट्स अब हम ए बी की वैल्यू पुट करते हैं which is equal to S and the value of O A is equal to R, the value of Q R is equal to delta V and students the value of P Q is equal to V, जो कि आप देख सकते हैं। नाउ स्टूडेंट्स अब हम इक्वेशन नंबर 2 की तरफ वापस आते हैं। तो स्टूडेंट्स यहां पर हम इक्वेशन नंबर 2 में delta V over delta S की वैल्यू को पुट करेंगे। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हम इन वैल्यूज को क्रॉस मल्टीप्लाई करवाते हैं। तो हम लिखेंगे S V is equal to delta V R. तो स्टूडेंट्स डेल्टा वी ओवर एस किसके इक्वल आएगा students? Delta V over S आएगा वी ओवर आर के इक्वल। तो स्टूडेंट्स अब हम इस वैल्यू को पुट करेंगे इन इक्वेशन 2। तो after putting this value in this equation centripetal acceleration की वैल्यू किसके इक्वल आएगी students? It is equal to v as it is आएगा, but delta V over S की जगह हम क्या पुट करेंगे स्टूडेंट्स? V over are. तो स्टूडेंट्स ये किसके इक्वल आएगा? V square over R. This is the final value of centripetal acceleration. Students grade 9 में ये फॉर्मूला डायरेक्ट गिवन था, लेकिन स्टूडेंट्स आज हमने इस फॉर्मूले को कैलकुलेट किया है with the help of this explanation. तो स्टूडेंट्स सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन किसके इक्वल है? V square over R. Now students अब हम सबसे पहले सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन को डिफाइन करेंगे, देन स्टूडेंट्स हम इस फॉर्मूले की मदद से आज का फाइनल फॉर्मूला कैलकुलेट करेंगे which is equal to M V square over R. Now students centripetal acceleration की वैल्यू को कैलकुलेट करने के बाद अब हम सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन को डिफाइन करेंगे। What is centripetal acceleration? तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा the centripetal acceleration is the instantaneous acceleration of an object moving with a constant speed in a circle and it is directed towards the center of the circle. तो स्टूडेंट्स, पहली बात आपने जो याद रखनी है, the centripetal acceleration is the instantaneous acceleration. और स्टूडेंट्स दूसरी बात आपने याद रखनी है, it is always directed towards the centre of the circular path. तो स्टूडेंट्स अगर हम अगेन इस डायग्राम को कंसीडर करें तो स्टूडेंट्स इस डायग्राम में आप देखेंगे, if this is the centre, point A पर ऑब्जेक्ट की जो टेंजेंशियल वेलोसिटी है it is v1, it is point A, और पॉइंट बी पर जो टेंजेंशियल वेलोसिटी है it is v2, and students this is the radius r. Now students अगर मैं इस टेंजेंट को इस टेंजेंट v2 के साथ कंसाइड करूं तो स्टूडेंट्स आप देखेंगे this is the first tangent v1। अगर हम इन दोनों टेंजेंट्स को मिलाएं तो स्टूडेंट्स जो डेल्टा v की वैल्यू आएगी it is along this direction. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होगी वो it is also along the direction of delta V. तो स्टूडेंट्स अगर मैं डेल्टा वी को एक्सटेंड करूं तो आप देखेंगे कि ये डेल्टा वी तो सर्कल के सेंटर में से पास नहीं कर रहा। इट मींस दैट अगर डेल्टा वी की डायरेक्शन सर्कल के सेंटर की तरफ नहीं है तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन भी सेंटर की तरफ नहीं होगी। लेकिन अभी हमने डेफिनेशन में डिस्कस किया है कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन हमेशा सर्कुलर पाथ के सर्कुलर पाथ के सेंटर की तरफ होगी। तो ऐसा कैसे मुमकिन होगा? तो स्टूडेंट्स ऐसा सिर्फ उसी वक्त मुमकिन हो सकता है जब ए और बी दोनों पॉइंट्स एक दूसरे के बिल्कुल करीब हों। फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, अगर पॉइंट बी इस पॉइंट की बजाय अगर ए के बिल्कुल क्लोज हो तो स्टूडेंट्स जब हम पॉइंट बी को इस पॉइंट पर कंसीडर करेंगे तो यहाँ पर पॉइंट बी का टेंजेंट इस डायरेक्शन में होगा। तो स्टूडेंट्स अब अगर हम दोनों टेंजेंट्स को कंसाइड करेंगे तो आपकी जो डायरेक्शन है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वो टुवर्ड्स द सेंटर होगी। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपने देखा कि centripetal acceleration towards the centre of the circular path उस वक्त होगा when the point A and point B are very close to each other. ये बात आपकी टेक्स्ट बुक में भी लिखी गई है। नाउ स्टूडेंट्स, जैसा कि हमें मालूम है from Newton's second law of motion we can write F is equal to ma. लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पर फोर्स है Centripetal force, तो Centripetal force की वजह से जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा वो कौन सा होगा? Centripetal acceleration. तो स्टूडेंट्स अभी हमने सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू को कैलकुलेट किया है। अगर हम इस फॉर्मूले में पुट करें तो हम लिखेंगे m into v square over r। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं यहाँ से Centripetal force का फाइनल फॉर्मूला किसके इक्वल आया है? M v square over r। Now students यहाँ पर v एक लीनियर स्पीड को रिप्रेजेंट कर रही है। नाउ स्टूडेंट्स यहाँ पर v क्या है? V is the linear speed of the object. अगर हम इस फॉर्मूले को एंगुलर फॉर्म में कन्वर्ट करें तो हम लिखेंगे for angular motion, angular motion के लिए हम v की वैल्यू पुट करेंगे which is equal to r omega. तो स्टूडेंट्स v की वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करने से, जिसे हम इक्वेशन नंबर थ्री भी कह सकते हैं, तो students F C as it is आएगा, M B as it is divided by R B as it is, but v की जगह हम पुट करेंगे आर ओमेगा होल स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स हम लिखेंगे M R square omega square divided by R, एक आर आर से कैंसिल होगा, तो फाइनली स्टूडेंट्स Centripetal force का फॉर्मूला आएगा for angular motion M R omega square के इक्वल।
तो स्टूडेंट्स, अगर हम इस फॉर्मूला के देखें तो Centripetal force की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है? मास ऑफ द ऑब्जेक्ट के ऊपर, स्पीड के स्क्वायर के ऊपर और radius of the circular path. अगर हम इन तीनों वैल्यूज में से किसी भी एक वैल्यू को चेंज करेंगे तो Centripetal force की वैल्यू चेंज हो जाएगी। नाउ स्टूडेंट्स, Centripetal force से रिलेटेड हम एक साइड बॉक्स डिस्कस करते हैं जिसमें बैंकिंग ऑफ रोड्स को डिस्कस किया गया है, जो कि आपने ग्रेड 9 में भी डिस्कस किया था। तो स्टूडेंट्स, नॉर्मली रोड में जहां पर राउंड अबाउट होता है वहां पर रोड्स बिल्कुल फ्लैट नहीं बनाए जाते। रोड का जो आउटर एज है वो थोड़ा सा ऊंचा रखा जाता है as compare to the inner edge, ताकि अगर कोई कार या कोई भी गाड़ी एक शार्प टर्न लेना चाहे तो उसको नेसेसरी Centripetal force मिल जाए और किसी किस्म का एक्सीडेंट ना हो। अगर रोड बिल्कुल फ्लैट होगा और अगर एक ऐसी गाड़ी है जिसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी, अ, रोड से ऊंचा है, इट मीन्स कि कोई, अ, वैन है एज कंपेयर टू कार, तो जब शार्प टर्न लिया जाएगा तो due to the less necessary centripetal force, centripetal force की वैल्यू कम होने की वजह से वो गाड़ी उस पाथ को कंटिन्यू नहीं कर सकेगी बल्कि वो उलट जाएगी। तो स्टूडेंट्स, इन हादसात से बचने के लिए रोड्स के आउटर एज को थोड़ा सा ऊंचा रखा जाता है जहां पर राउंड अबाउट हो, ताकि गाड़ी को नेसेसरी Centripetal force मिले जब वो एक शार्प टर्न लेना चाहे और किसी किस्म का एक्सीडेंट ना हो। इस कंसेप्ट को हम क्या कहते हैं? बैंकिंग ऑफ रोड्स। तो स्टूडेंट्स, आपने देखा कि हमने आज के लेक्चर में Centripetal force को डिफाइन किया, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन को डिफाइन किया और Centripetal force के फॉर्मूला को डिराइव किया। तो स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आज का लेक्चर आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसको अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।